नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस अगली वीडियो में जिसमें आज हम comparison करने वाले हैं HP 516 printer और HP 419 printer पर। तो पिछली वीडियो में हमने comparison किया था 516 और 530 printer पर, जो कि HP ब्रांड के ही प्रिंटर्स हैं। तो अगर आपको इन दोनों में comparison देखना है तो आई बटन पर आप क्लिक करके उस वीडियो लिंक पर पहुंच सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं अपने इस comparison पर जो कि रहेगा 516 और 419 के बीच में। तो दोनों ही printer HP ब्रांड में आते हैं और दोनों का ही प्राइस रेंज जो है वो 10,000 प्लस है। तो 516 जो printer है वो आपको थोड़ा सा हाई रेंज में मिलेगा, जो कि HP 419 से करीबन 1500 से 2000 रुपये महंगा आपको मिलेगा। तो 516 printer महंगा क्यों है? क्योंकि इसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो कि आपको 419 printer में नहीं मिलेंगे। तो अब हम देख लेते हैं कि उनमें उनके बीच में डिफरेंस क्या है। फीचर्स के बारे में भी हम बात करेंगे कि दोनों में आपको फीचर्स क्या मिलते हैं। उससे पहले हम बात कर लेते हैं डिफरेंस में। तो जो कि पहला डिफरेंस है, जो कि आप केवल फ़ोटो देख करके भी पता कर सकते हैं, वो ये है कि जो ये printer है इसमें आपको जो इंक टैंक मिलता है वो आपको विद इन द printer मिलता है, मतलब printer के अंदर होता है। और जो 419 printer है वो आपके printer के बगल में आपको इंक टैंक मिलेगा। तो ये तो रहा आपका पहला बेसिक डिफरेंस। तो जो अगला डिफरेंस है वो है इसके प्रिंट क्वांटिटी में। तो जो ब्लैक एंड वाइट प्रिंट होते हैं वो 419 में जो कंपनी क्लेम करती है वो है 15,000 प्रिंट्स, जबकि 516 में आपको जो प्रिंट क्वांटिटी है वो ही 18,000 प्रिंट्स की है। तो इसमें क्या डिफरेंस है? इसमें जो आपको पर प्रिंट का जो प्राइस है वो थोड़ा सा हाई हो जाता है। इसका जो तीसरा डिफरेंस है वो है इसकी प्रिंट स्पीड पर। तो 419 में जो प्रिंट स्पीड है वो थोड़ी सी कम है एज़ कंपेयर टू 516 में। तो जो कि आपको 419 में जो प्रिंट स्पीड मिलती है वो करीबन जो ब्लैक एंड वाइट में मिलेगी वो करीबन 10 प्रिंट्स पर मिनट की मिलती है, और आपको 516 में जो प्रिंट स्पीड मिलती है वो 10 से 20 प्रिंट्स पर मिनट की मिलती है। वहीं हम बात करें अगर कलर्ड की, तो कलर्ड में दोनों में ही आपको जो प्रिंट स्पीड है वो नॉर्मल है, मतलब करीबन आपको 10 पेपर पर मिनट के हिसाब से आपको मिलेगी, लेस देन ही रहेगा 10 पेपर मैक्सिमम जो स्पीड आपकी जाएगी पर मिनट की वो 10 पेपर ही जाएगी। अब इन दोनों में जो अगला एक डिफरेंस मिलता है वो है इसका ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का। तो 516 में आपको इनबिल्ट ब्लूटूथ मिलता है, जबकि आपको 419 में ब्लूटूथ नहीं मिलेगा। तो ये था, हमने इसके जो डिफरेंस थे वो आपको बता दिए। अब हम बात करते हैं इन दोनों प्रिंटर्स के फीचर्स के बारे में। तो जो सबसे पहला फीचर इन दोनों प्रिंटर्स में है वो ये है कि ये ऑल इन वन प्रिंटर्स हैं। इसमें आप प्रिंट, यहाँ से आप स्कैन प्लस फोटोकॉपी, ये तीनों चीज़ें इन प्रिंटर्स से कर सकते हैं। ये फीचर आपको दोनों ही प्रिंटर्स में मिलेगा।
जो दूसरा फीचर है वो है इसके वायरलेस प्रिंटिंग का। तो वाईफाई के थ्रू आप दोनों printer को वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको वायरलेस प्रिंटिंग की ज़रूरत है तो आप इन प्रिंटर्स को ऑप्ट कर सकते हैं, दोनों ही वायरलेस प्रिंटर्स हैं। अब हम बात करते हैं इसके अगले फीचर की, जो कि है वॉइस कमांड प्रिंटिंग। तो वॉइस कमांड प्रिंटिंग कैसे वर्क करती है मैं आपको इन शॉर्ट बता देता हूँ। आप अपनी एलेक्सा डिवाइस को इस printer के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो एलेक्सा में कुछ प्री एनेबल्ड प्रिंटिंग ऑप्शंस हमें मिल जाते हैं, जिसमें हम लोग जैसे कैलेंडर हो गया या कुछ हमें फ़ोटो कलरिंग बुक हमें प्रिंट करनी है, तो कुछ ऐसे प्री डिफाइंड प्रिंटिंग फीचर हैं जो कि हम आप अपने वॉइस कमांड के थ्रू प्रिंट कर सकते हैं। हम कह सकते हैं hey Alexa print the calendar for this month, तो आपका ऑटोमेटिकली printer से वो प्रिंट हो जाएगा। अगले फीचर की बात करते हैं तो वो है बॉर्डरलेस प्रिंटिंग। तो दोनों ही printer में आपको बॉर्डरलेस प्रिंटिंग मिल जाएगी। तो अब हम बात करते हैं इनके पेपर साइजेस की। तो पेपर साइजेस में जो मैक्सिमम साइज़ का पेपर आप प्रिंट कर सकते हैं वो है ए फोर। तो दोनों ही प्रिंटर्स में मैक्सिमम साइज़ जो प्रिंटिंग है वो ए फोर प्रिंटर्स की है। तो इसके अलावा अगर आपको छोटे साइज़ के प्रिंट करने हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, जैसे एनवलप अगर आपको प्रिंट करना है वो कर सकते हैं, प्लस ए सिक्स और बी फाइव साइज़ के भी प्रिंट्स आप इन प्रिंटर से कर सकते हैं। तो दोनों ही प्रिंटर्स हमारे इंक टैंक प्रिंटर्स हैं। इसमें जो इंक है वो बिल्कुल भी स्पिल नहीं होती है। जब भी आप फिल करेंगे ना इंक तो वो बॉटल से डायरेक्टली आप जो इसका टैंक है उसमें नोज़ल में आप फिट कर देंगे और बॉटल को उल्टा पलटने के बाद भी वो इंक उस बॉटल से नहीं निकलती है जब तक आप उसको प्रॉपरली इंक टैंक में फिट नहीं कर देते। तो इन प्रिंटर्स में आपको एक फीचर और मिल जाता है जो कि है एच पी ई प्रिंट का फीचर। तो ये कैसे वर्क करता है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें क्या है कि आपको सेटिंग्स में जा करके इसमें एक ईमेल आईडी होती है, एच पी ई प्रिंट ऑप्शन को आप जब एनेबल करेंगे तो एक आपको ईमेल आईडी देगा। तो उस ईमेल आईडी पर आप जो भी अपने ईमेल के थ्रू डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे, मैक्सिमम साइज़ टेन एम बी का है, और जो भी डॉक्यूमेंट ईमेल में अटैच करके उस ईमेल आईडी पर भेजेंगे तो वो डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिकली ये प्रिंटर्स प्रिंट कर देंगे। तो ये एक ऐसा फीचर है कि जिसमें आपको अगर प्रिंटिंग की कोई नीड है और आप अपने ऑफिस से बाहर हैं तो आप अपनी कहीं भी लोकेशन पर एक ईमेल पर आप मेल भेजिए जो डॉक्यूमेंट प्रिंट करना है और आपका डॉक्यूमेंट वो प्रिंट हो जाएगा। अब आप बात कर लेते हैं एक अगले फीचर की जो कि एक डिफरेंस है 516 और 419 के बीच में। वो ये है कि इस printer में 516 Printer जिसकी मैं बात कर रहा हूँ उसमें आपको स्कैन टू पीडीएफ कन्वर्टर मिल जाता है। मींस आप जो डॉक्यूमेंट स्कैन कर रहे हैं वो अपने फ़ोन पे ऑटोमेटिकली वो पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा और आप एचपी की ऐप के थ्रू डायरेक्टली उसको व्हाट्सएप पर या ईमेल पर कहीं भी शेयर कर सकते हैं। ये फीचर आपको 419 में नहीं मिलेगा।
अब हम बात कर लेते हैं एक अगले फीचर की, जिसमें मेरी पिछली वीडियो में कई लोगों ने कमेंट किया था कि क्या इसमें ऑटोमेटिक डुअल साइड प्रिंटिंग आती है। तो मैं बताना चाहूँगा, ना तो 516 मॉडल में आपको ऑटोमेटिक डुअल साइड प्रिंटिंग मिलेगी और ना ही आपको 419 प्रिंटर्स में ऑटोमेटिक डुअल साइड प्रिंटिंग मिलेगी। तो अगर आपको रिक्वायरमेंट है ऑटोमेटिक डुअल साइड प्रिंटिंग की तो इन दोनों ही प्रिंटर्स में ये फीचर आपको नहीं मिलेगा। हालांकि आप मैनुअल डुअल साइड प्रिंटिंग ज़रूर इस प्रिंटर्स के थ्रू कर सकते हैं, तो वो दोनों ही प्रिंटर में आप कर पाएंगे। तो ये रहा कंपैरिजन हमारे 419 और 516 Printer के बीच में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं, तो वो कमेंट्स के थ्रू आप मेरे से पूछ सकते हैं। मैं पर्सनली सारे कमेंट्स को रिप्लाई करता हूँ। और आपको कोई भी अगर किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो, वो भी आप अपने कमेंट में मेरे को शेयर कर सकते हैं। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम आपसे अगली वीडियो में।